हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे channel tricky chemistry basics by SUMAN NEGI में। तो आज हम पढ़ेंगे विद्युत रसायन भाग 16, जिसमें हम पढ़ेंगे विद्युत रासायनिक श्रेणी के लक्षण। तो स्टार्ट करते हैं वीडियोस को।
तो अब हम पढ़ेंगे विद्युत रासायनिक श्रेणी के लक्षण। इंग्लिश में इसे कहते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। तो इसके क्या लक्षण हैं वो पढ़ते हैं। सबसे पहला है धनात्मक मानक अपचयन विभव या धनात्मक अपचयन विभव। जो विद्युत रासायनिक श्रेणी दी है वो आपको पता है मानक अपचयन विभव के बढ़ते क्रम में माइनस से प्लस की ओर लगाई गई है, ठीक है। तो मान लीजिए आपको कोई युग्म दिया जाता है, जैसे कॉपर को कॉपर के विलयन में डुबो देते हैं कॉपर सल्फेट में, तो मैंने बताया था उसका अपचयन विभव, मानक अपचयन विभव कितना आता है, अभी बताया था 0.34 वोल्ट धनात्मक, ठीक है। तो ऐसे ही किसी भी युग्म का अगर मानक अपचयन धनात्मक है और उसको किससे जोड़ दें हम, सेल कैसे बनता है, दो अर्ध सेलों को मिलाने से, तो एक अर्ध सेल है कॉपर, उसको हम जोड़ देंगे किसी संदर्भ इलेक्ट्रोड, और संदर्भ इलेक्ट्रोड क्या लेते हैं, हाइड्रोजन, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड से जोड़ देते हैं, ठीक है। हाइड्रोजन का तो मानक, जो हाइड्रोजन का मानक अपचयन विभव वो शून्य होता है, पता है, ठीक है। शून्य वाले को जोड़ दिया प्लस वाले से, तो जो इलेक्ट्रोड का मानक अपचयन विभव धन, धनात्मक आ रहा होगा, ठीक है, जिस इलेक्ट्रोड का मानक अपचयन विभव धनात्मक आ रहा होगा वो धन वाली इलेक्ट्रोड की तरह काम करेगा, और धन वाला इलेक्ट्रोड कौन होता है, कैथोड। तो अगर वो कॉपर जो है वो धन इलेक्ट्रोड की तरह काम कर रहा है, धन इलेक्ट्रोड मतलब कैथोड, और कैथोड में अपचयन अभिक्रिया होती है, मतलब वो दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और कॉपर में बदल जाएगा। तो दूसरे इलेक्ट्रोड में जो उसके साथ जोड़ा गया है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, वो अपने आप खुद से किसमें बदल जाएगा, ये कैथोड की तरह कर रहा है तो इसको खुद से किसकी तरह बदलना पड़ेगा, एनोड की तरह, क्योंकि आपको पता है एक पे एक कैथोड होता है जिस पर अपचयन अभिक्रिया होती है, तो दूसरा क्या होता है, एनोड जिस पे ऑक्सीकरण होती है। तो अगर ये कैथोड की तरह काम कर रहा है क्योंकि इसका धनात्मक मान है, तो दूसरे की वैल्यू चाहे कुछ भी है वो खुद ही किसमें बदल जाएगा, ऑक्सीकरण, और ऑक्सीकरण मतलब एनोड, एनोड की तरह व्यवहार करेगा ऋणात्मक की तरह। तो ऑक्सीकरण मतलब ये इलेक्ट्रॉन त्यागेगा और टू एच पॉजिटिव में बदल जाएगा, ठीक है। हाइड्रोजन आपको पता है कंडीशन के अनुसार हाइड्रोजन गैस जो इलेक्ट्रोड होती है वो कैथोड और एनोड दोनों के काम कर सकता है, लेकिन जिस समय हाइड्रोजन गैस वाले इलेक्ट्रोड को आप धनात्मक अपचयन विभव वाले से जोड़ेंगे तो वो, वो इलेक्ट्रोड तो कैथोड की तरह काम करेगा और हाइड्रोजन उस समय कौन सा इलेक्ट्रोड बन जाएगा, एनोड, ठीक। ऐसे ही होता है ऋणात्मक मानक अपचयन विभव, ठीक है। तो आपको एक युग्म दिया गया है, कोई दो सेल मतलब दो अर्ध सेलों को जोड़ के एक सेल बनाया गया है, एक तो हाइड्रोजन मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है और एक है दूसरा इलेक्ट्रोड कोई, ठीक है, दूसरा अर्ध सेल है। जो दूसरा इलेक्ट्रोड है, हाइड्रोजन वाला नहीं, जो दूसरा इलेक्ट्रोड है उसका अगर मानक अपचयन विभव ऋणात्मक हो, ठीक है, हाइड्रोजन का तो जीरो है, हमें पता है, और उसके साथ जो जोड़ा गया है दूसरा इलेक्ट्रोड, अगर उसका मानक अपचयन विभव जो है ई नॉट, वो अगर ऋण में आ रहे हैं, ठीक है, माइनस में आ रहे हैं, तो माइनस में आ रहे हैं तो हाइड्रोजन का तो जीरो होता है, और उस इलेक्ट्रोड का मान क्या है, अपचयन विभव माइनस है, तो वो माइनस इलेक्ट्रोड की तरह काम करेगा, ठीक है। माइनस इलेक्ट्रोड कौन होता है, एनोड। जैसे कि जिंक है, जिंक का इलेक्ट्रोड विभव होता है minus zero point seven six, ठीक है। अगर उसको हाइड्रोजन से जोड़ दूं तो हाइड्रोजन का तो जीरो होता है, तो जिंक का कितना होता है, minus zero point seven six. तो माइनस इलेक्ट्रोड की तरह काम कर रहे हैं, माइनस है ना, उसका अपचयन विभव माइनस में आ रहा है, तो वो माइनस इलेक्ट्रोड की तरह काम करेगा, मतलब वो माइनस इलेक्ट्रोड मतलब एनोड, और एनोड पे होता है ऑक्सीकरण, मतलब ये जिंक इलेक्ट्रॉन त्यागेगा और जेड एन टू पॉजिटिव में बदल जाएगा। और अगर इस पे ऑक्सीकरण हो रहा है तो इसके साथ जुड़ा हुआ जो दूसरा इलेक्ट्रोड होगा, दूसरा जुड़ा हुआ इलेक्ट्रोड कौन सा है, वो है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, ठीक है। तो अगर जिंक इलेक्ट्रोड एनोड की तरह काम कर रहा है तो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कैथोड की तरह काम करेगा, धन की तरह, और कैथोड की तरह काम कर रहा है तो उसमें अपचयन होगा, अपचयन मतलब इलेक्ट्रॉन का ग्रहण, तो ये two H positive reaction reverse हो जाएगी, टू एच पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेंगे और एच टू गैस में बदल जाएंगे। तो इसीलिए मैंने बोला था जो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है ये एनोड कैथोड ऑक्सीकरण अपचयन दोनों की तरह व्यवहार कर सकती है कंडीशन के अनुसार। धनात्मक के साथ अगर जुड़ा होगा तो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एनोड की तरह काम करेगा, अगर ऋणात्मक इलेक्ट्रोड के साथ जुड़ा होगा तो ये किसकी तरह काम करेगा, कैथोड की तरह। तो नेक्स्ट पॉइंट है ऑक्सीकरण विभव व अपचयन विभव का चिन्ह। यदि मानक ऑक्सीकरण विभव का मान दिया गया हो, आपको कोई एक वैल्यू उसने दे दिया तो मानक ऑक्सीकरण विभव या मानक अपचयन विभव दोनों में से किसी एक का मान आपको दे दिया है, वैल्यू दी है, तो आपको दूसरा निकालना है। मान लीजिए उसने मानक ऑक्सीकरण विभव दिया है वैल्यू, तो आपको मानक अपचयन विभव निकालना है। तो आपको ध्यान रखना है, मैंने जब विद्युत रासायनिक श्रेणी की ट्रिक बताई थी उसमें भी बताया था कि चिन्ह बदल जाता है, मान वही रहता है, ठीक है। तो अपचयन विभव मानक अपचयन विभव का चिन्ह बदल जाएगा। तो जैसे जेड एन टू पॉजिटिव है, अगर ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, ठीक है, ग्रहण कर रहा है इस और जिंक में बदल रहा है, मतलब अपचयन अभिक्रिया हो रही, तो इसका अपचयन विभव दिया है। अपचयन विभव मतलब Z N two positive straight line Z N, इसको देख के भी बता सकते हैं कि अपचयन हो रहा है, ठीक है। जेड एन टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके जिंक में बदल गया, तो अपचयन हो रहा है, तो इसका अपचयन विभव दिया है minus zero point seven six, minus में है, तो अब इसका ऑक्सीकरण विभव लिखना है। ऑक्सीकरण विभव लिखना है तो ये रिएक्शन को रिवर्स कर दो, जेड एन पहले आ जाएगा और ये वैल्यू इधर चले जाएंगे एरो के इधर, तो जिंक दो इलेक्ट्रॉन त्याग रहा है, जेड एन टू पॉजिटिव में बदल रहा है, मतलब इसमें क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, पहले जिंक है और slash straight line Z N two positive, electron नहीं लिखते, इसी का तो रिवर्स कर दिया, तो ये अपचयन हो रहा था तो अपचयन विभव, ये ऑक्सीकरण अभिक्रिया हो रही तो ऑक्सीकरण विभव, तो ऑक्सीकरण विभव का मान क्या है, वैल्यू सेम, लेकिन इसका मान माइनस था तो इसका जस्ट अपोजिट विपरीत कर दिया, अपचयन का ऑक्सीकरण कर दिया तो चिन्ह बदल के क्या हो गया, प्लस।
ठीक है, जिसका मान प्लस होगा वो बदल के माइनस में हो जाएगा। मतलब किसी एक का अगर आपको ऑक्सीकरण या अपचयन विभव दोनों में से कोई एक चीज दिया है, दूसरा आपको पता करना है, तो आप उसी वैल्यू में चिन्ह बदल देंगे। अगर पहले से दिया गया चिन्ह प्लस है तो बाद में वाले को माइनस कर देंगे। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल है जैसे सी you to positive, ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, ठीक है, तो दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है तो दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पर सी यू में बदल रहा है, तो अपचयन हो रहा है, तो इसका अपचयन विभव है E naught C U two positive straight line C U, ये दिया है zero point three four volt, ठीक है, वोल्ट लिखना भूल गई। तो अब इसी का आपसे पूछा जा रहा है, ये तो अपचयन विभव है, अब आपसे पूछा जा रहा है ऑक्सीकरण विभव निकाल दो, रिएक्शन को रिवर्स कर दो, सी यू दो इलेक्ट्रॉन त्यागेगा और बदल जाएगा सी you to positive, ऑक्सीकरण हो रहा है तो ये भी बदल जाएगा ना, इसका जस्ट अपोजिट कर दो, सी यू आगे सी you to positive पीछे, कैसे, सी यू दिख रहा है आपको, सी you straight line हो जाएगा C U two positive, electron mention करने नहीं है। यहाँ वैल्यू था अपचयन विभव का plus zero point three four, तो ऑक्सीकरण विभव हो जाएगा minus zero point three four volt. तो नेक्स्ट इसका जो विशेषता है, लक्षण है विद्युत रासायनिक श्रेणी का, वो है अपचायक क्षमता। तो अपचायक क्षमता होती है रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ। अपचायक क्षमता मीन्स, अपचायक क्षमता होती है इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता, कितनी आसानी से ये इलेक्ट्रॉन त्याग सकते हैं, जितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन त्यागेंगे उतना अच्छी उनकी अपचायक क्षमता होगी, उतने प्रबल अपचायक कहलाएँगे। और इलेक्ट्रॉन त्यागने की या दान करने की प्रवृत्ति कम होगी तो वो दुर्बल अपचायक कहलाएँगे, ठीक है। तो वे तत्व जिनकी अपचायक क्षमता मतलब इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता अधिक होगी वो प्रबल अपचायक कहलाते हैं। और वे तत्व, ये तत्व जो होंगे प्रबल अपचायक, ठीक है, जिनकी इलेक्ट्रॉन दान करने की शक्ति ज्यादा होती है, वो क्या होंगे, हाइड्रोजन से ऊपर रखे गए हैं। तो याद रखिएगा विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो hydrogen zero, zero point zero zero volt से ऊपर रखे गए हैं ऋण वाले, ठीक है, ऋण जिनका जो मानक अपचयन विभव का मान ऋण है, वो सभी क्या है, प्रबल अपचायक हैं, इनकी इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता, इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता अधिक है, इसलिए वो प्रबल अपचायक कहलाएँगे। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल दिया है, देखिएगा, lithium, potassium, barium, sodium, magnesium, aluminium, manganese, zinc और हाइड्रोजन। तो ये सभी तत्व जो हैं हाइड्रोजन से ऊपर रखे गए हैं। देखिए लिथियम सबसे ऊपर, ले के बाला सर का नाम मंगल में पानी जमकर आया, ये मैंने कुछ कुछ ही लिखे हैं, ठीक है। तो हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रोड विभव होता है, मानक अपचयन मानक अपचयन विभव, वो जीरो होता है, और हाइड्रोजन से जो ऊपर रखे गए हैं उनका सभी क्या क्या है, ऋणात्मक। तो याद रखिएगा जिसका मानक अपचयन विभव ऋणात्मक है, या फिर कह सकते हैं वे तत्व जो हाइड्रोजन से ऊपर रखे गए हैं वो प्रबल अपचायक हैं, उनमें इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता ज्यादा होती है। और इनमें भी सबसे ज्यादा किसमें होगी, जो सबसे ऊपर, जितना ऊपर होगा इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता उतनी ज्यादा। तो लिथियम की दान करने की क्षमता सबसे ज्यादा होती है इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन दान करने की, ठीक है। जैसे जैसे नीचे आते जाएँगे इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता कम।
अब वे तत्व जस्ट अपोजिट, अब देखिए वे तत्व जिन्हें हाइड्रोजन से नीचे रखा गया है, हाइड्रोजन से नीचे हाइड्रोजन का विभव होता है शून्य, इससे नीचे वाले सब क्या आ जाएँगे, धन की ओर आएँगे, इससे ऊपर वाले ऋण की ओर थे, अब क्या है, धन की ओर। तो हाइड्रोजन से जिन्हें नीचे रखा गया है वो दुर्बल अपचायक होते हैं, मतलब हाइड्रोजन से जो तत्व नीचे रखे गए हैं उन सभी के जो मानक अपचयन विभव है ऋणात्मक है, ठीक है, और वो दुर्बल अपचायक हैं क्योंकि उनकी इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता कम होती है, ठीक है। एक्सपेरिमेंट से आई है वैल्यू। तो हाइड्रोजन से नीचे मैंने कुछ तत्व लिख दिए जैसे copper, H G, A G, P T. ये ट्रिक काम करेगी आपकी। यहाँ पर देखिए मैंने कोई भी ई नॉट की वैल्यू नहीं लिखी है, केवल ट्रिक लगा रहे हैं, ठीक है। हेजल आज पीटी थी ना, वो ट्रिक यूज करनी है आपने। तो हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन के बाद है copper, H G, A G, P T. तो हाइड्रोजन से नीचे को अगर हम जाएंगे, जितना नीचे जाएंगे उनकी इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता कम होती जाएगी, ठीक है, दुर्बल अपचायक होते जाएंगे। मतलब जितना ज्यादा ई नॉट का मान धनात्मक होगा, है ना, इनकी पीटी का मान सबसे ज्यादा धनात्मक होगा इन सभी में। तो हाइड्रोजन से जितना नीचे चले जाएंगे ई नॉट का मान धनात्मक होगा, जिसके कारण इसकी अपचायक क्षमता कम हो जाएगी, मतलब ये दुर्बल अपचायक होंगे, मतलब इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता कम। हाइड्रोजन से ऊपर जाएंगे इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता बढ़ेगी, हाइड्रोजन से नीचे की ओर जाते रहेंगे तो इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता कम हो जाएगी। इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता ज़्यादा है तो प्रबल अपचायक, और इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता कम है तो दुर्बल अपचायक। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक ट्रिक लिखी है, अगर ई नॉट अपचयन विभव का मान अधिक ऋणात्मक, ध्यान रखना है ये मानक अपचयन विभव होना चाहिए, ऑक्सीकरण विभव नहीं। अगर मानक अपचयन का विभव का मान अगर अधिक ऋणात्मक है, अधिक ऋणात्मक मतलब वो ऊपर होगा, बहुत ऊपर होगा, जितना ज्यादा ऊपर को जाएंगे उतना निगेटिव होगा, तो उसका अपचायक क्षमता ज्यादा होगी, मतलब वो प्रबल अपचायक होगा। और अगर ऋणात्मक मान जो है वो कम है, ठीक है, जो मानक अपचयन विभव का मान है वो कम है, तो उसकी अपचायक क्षमता कम होगी, मतलब ऊपर को जाने में अपचायक क्षमता बढ़ेगी, नीचे को आने में अपचायक क्षमता कम होती जाएगी। तो एक एग्जाम्पल दिया है, जैसे आपको ए बी दिया है, ए का मानक अपचयन विभव दिया है 1.6 वोल्ट और बी का दिया है माइनस थ्री पॉइंट जीरो फोर, तो दोनों के माइनस में है, तो हमने देखा माइनस में ज़्यादा किसका है, तो माइनस में थ्री पॉइंट जीरो फोर है, इसका ज़्यादा है, इसका माइनस में कम वैल्यू है 1.6, तो कम ऋणात्मक है, ये ज़्यादा ऋणात्मक है। अभी मैंने बताया था जितना ज़्यादा ऋणात्मक मान होगा ई नोट का मान, वो उतना प्रबल अपचायक होगा, और ऋणात्मक का मान अगर कम, कम ऋणात्मक है तो वो थोड़ा सा कम अपचायक, मतलब दुर्बल अपचायक होगा। अब नेक्स्ट जो इसका लक्षण है विद्युत रासायनिक श्रेणी का, वो है ऑक्सीकारक क्षमता, ठीक है। अपचायक क्षमता का जस्ट विपरीत होता है, अपोजिट होता है ऑक्सीकारक क्षमता, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। जैसे अपचायक क्षमता था इलेक्ट्रॉन दान करने की प्रवृत्ति, वैसे ऑक्सीकारक क्षमता होती है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति। ऑक्सीकारक अपचायक ये सब भी पहले ही पढ़ा चुकी मैं स्टार्टिंग की वीडियोस में, ठीक है। तो ऑक्सीकारक क्षमता होती है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता, तो वे तत्व, ठीक है। अब देखिएगा अपचायक क्षमता का जस्ट विपरीत है, तो यहाँ भी सब विद्युत रासायनिक श्रेणी वाला उसका जस्ट विपरीत हो जाएगा। तो वे तत्व जिनकी क्या होगी, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता ज़्यादा होगी, वो क्या हो जाएगा, उनकी ऑक्सीकारक क्षमता ज़्यादा होगी तो वो प्रबल ऑक्सीकारक कहलाएँगे। और वे, और इन तत्वों को क्या रखा गया है, जिनकी मतलब इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता ज़्यादा होती है, उन्हें हाइड्रोजन से नीचे रखा गया है। तो हाइड्रोजन से नीचे रखे हुए सभी तत्वों का क्या होता है, जो ई नॉट होता है अपचयन विभव का मान, वो होता है धनात्मक। तो हम कह सकते हैं जितना ज़्यादा अपचयन विभव का मान धनात्मक होगा उतना वो प्रबल ऑक्सीकारक होगा। मतलब हाइड्रोजन से हम जितना नीचे जाते रहेंगे उसकी ऑक्सीकारक क्षमता बढ़ती जाएगी, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता बढ़ती जाएगी। जैसे कि हमने एक एग्जाम्पल लिया है, देख लीजिए, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन से नीचे कुछ मैंने अधातु ले लिए इसमें, आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन, ठीक है। तो हाइड्रोजन से ये सभी नीचे रखे गए हैं। सबसे पहले हाइड्रोजन के बाद आयोडीन आता है, फिर बाद में ब्रोमीन, क्लोरीन और दूर है, फ्लोरीन और, मतलब सबसे नीचे फ्लोरीन होता है। तो हाइड्रोजन से हम नीचे की ओर को जा रहे हैं। तो जैसे जैसे हाइड्रोजन से इधर की ओर को जा रहे हैं, दूर फ्लोरीन की ओर को जा रहे हैं, इनका ई नॉट का मान, जो अपचयन विभव का मान है, धनात्मक होता जाता है। तो जैसे जितना ज़्यादा धनात्मक होगा अपचयन विभव का नाम, इनका ऑक्सीकारक क्षमता बढ़ती जाएगी, मतलब ऑक्सीकारक क्षमता बढ़ेगी। तो हम कहेंगे हाइड्रोजन से जब इधर को जाएँगे फ्लोरीन की ओर को, ऑक्सीकारक क्षमता बढ़ेगी, इसलिए हम कहेंगे सबसे प्रबल ऑक्सीकारक कौन होगा, जिसका ई नॉट का मान सबसे ज्यादा धनात्मक है, और वो कौन होता है, फ्लोरीन। तो सबसे प्रबल ऑक्सीकारक क्या कौन हो गया, फ्लोरीन। तो सबसे प्रबल अपचायक कौन है, जैसे प्रबल ऑक्सीकारक कौन है, जो श्रेणी में सबसे नीचे है वो सबसे प्रबल ऑक्सीकारक। वैसे इसका विपरीत अपचायक, प्रबल अपचायक कौन होगा, जो श्रेणी में सबसे ऊपर होगा, जस्ट अपोजिट चल रहे हैं। अब ऐसे तो अब देखते हैं, ऐसे ही वो तत्व क्या होगा जिनकी क्या होगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता कम होगी, ठीक है, वो दुर्बल ऑक्सीकारक कहलाएँगे। और दुर्बल ऑक्सीकारक को हाइड्रोजन से ऊपर रखा गया है। जैसे प्रबल ऑक्सीकारक को हाइड्रोजन से नीचे रखा था ना, वैसे दुर्बल ऑक्सीकारक को हाइड्रोजन से ऊपर रखा गया है, जिनका ई नॉट क्या होता है, ऋणात्मक होता है। जैसे जैसे हाइड्रोजन से ऊपर चले जाएँगे उनकी ऑक्सीकारक क्षमता कम होती जाएगी, ठीक है। Lithium, potassium, calcium, sodium, zinc, Fe और एच टू हाइड्रोजन से ऊपर की ओर को जा रहे हैं, ठीक है। इनकी अपचायक क्षम, सॉरी, ऑक्सीकारक क्षमता कम होती जाएगी, क्योंकि ई नॉट का मान क्या हो रहा है इनका, इधर को जाए तो ई नॉट का मान क्या हो जाएगा, धनात्मक मान जो हो रहा है कम होता जा रहा है, ठीक है। इसका मान देखिए इस इधर हाइड्रोजन से जो नीचे होता है उसका धन मान होता है, हाइड्रोजन का जीरो हो गया, कम होता जा रहा है, धन से कम की ओर अब ऋण बढ़ रहा है, ठीक है, तो ऋणात्मक मान बढ़ रहा है। अब आपको ये रखना है हाइड्रोजन से जो ऊपर रखे गए हैं उनका क्या होगा, वो क्या होंगे, दुर्बल ऑक्सीकारक, मतलब उनकी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता कम होती है, ठीक है। लिथियम की इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता सबसे कम, तो इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता सबसे ज्यादा। अगर ये सबसे दुर्बल ऑक्सीकारक है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता सबसे कम है तो इलेक्ट्रॉन दान करने की मतलब अपचायक क्षमता इसकी सबसे ज़्यादा होगी। समझ में आ गया ना? ठीक है तो ये लिथियम सबसे दुर्बल ऑक्सीकारक होता है और हाइड्रोजन से ऊपर जाने पर ऑक्सीकारक क्षमता कम होती जाती है। तो नेक्स्ट पॉइंट है इलेक्ट्रॉन ग्रहण व त्याग, त्यागने की प्रवृत्ति। वो अभी मैंने आपको बता ही दिया ऑक्सीकारक और अपचायक तो दोबारा देख लेते हैं। वे तत्व जिनका ई नॉट अपचयन विभव जो होता है, मानक अपचयन विभव का मान ऋणात्मक होगा तो उनकी इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति अधिक होती है। मतलब जितना हम ऊपर जाएँगे ना श्रेणी में, विद्युत रासायनिक श्रेणी में, निगेटिव की ओर, ऋणात्मक की ओर, जितना श्रेणी में ऊपर जाते जाएँगे अपचयन विभव वाली श्रेणी में, जितना ज़्यादा ऋणात्मक मान होगा तत्व का, उसकी इलेक्ट्रॉन दान करने की प्रवृत्ति, त्यागने की प्रवृत्ति, या फिर इलेक्ट्रॉन त्यागने को हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉन त्यागने को हम कहते हैं अपचायक क्षमता, इसी को तो कहते थे, तो वो क्या हो जाएगा, बढ़ती जाएगी। वे तत्व जिनका जस्ट अपोजिट, वे तत्व जिनका अपचयन विभव, मानक अपचयन विभव ई नॉट का मान क्या हो जाएगा, धनात्मक होगा। धनात्मक वाले क्या है, हाइड्रोजन से नीचे, उनकी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति ज्यादा होगी। ऋण वालों की त्यागने की, दान करने की प्रवृत्ति ज्यादा होती है, और जिसका ई नॉट का मान धनात्मक होगा उनकी ग्रहण करने की प्रवृत्ति होगी। तो विद्युत रासायनिक श्रेणी में हम जैसे जैसे नीचे जाते जाएँगे ना, जितना नीचे जाएँगे उतना ही तत्वों की इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति बढ़ेगी। जैसे कि मैंने एक सीरीज दी है, ये सीरीज देख लीजिए, lithium sodium sorry lithium potassium barium calcium sodium magnesium zinc hydrogen copper H G A G और ए यू, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन ज़ीरो है मानक अपचयन विभव, इससे हम ऊपर की ओर को जा रहे हैं तो मान क्या होता है, अधिक ऋणात्मक होता जा रहा है। तो हाइड्रोजन से जितना ऊपर जाएँगे इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति अधिक होगी, दान करने की प्रवृत्ति। और हाइड्रोजन से नीचे की ओर, मतलब विद्युत रासायनिक श्रेणी में जितना नीचे जाएँगे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति क्या होगी, उतनी अधिक होगी, धनात्मक मान भी होगा। तो अब नेक्स्ट है लास्ट पॉइंट इसका लक्षण का, एनोड व कैथोड की पहचान। आप विद्युत रासायनिक श्रेणी से एनोड और कैथोड की पहचान भी कर सकते हैं, इसको मैं ट्रिक से भी बता रही हूँ, ठीक है। देखिएगा एक नॉर्मल इसने लिखा हुआ है कि वे तत्व जिन्हें विद्युत रासायनिक श्रेणी में ऊपर रखा गया है, ठीक है, जो भी तत्व विद्युत रासायनिक श्रेणी में ऊपर होगा, अब आपको पता है श्रेणी में जो ऊपर रखे गए हैं उनके मान क्या है, ई नॉट के मान, उनके अपचयन विभव के मान है ऋणात्मक। तो ऋणात् ऋण इलेक्ट्रोड कौन सी होती है, एनोड। तो ध्यान रखना श्रेणी में जो ऊपर रखे गए हैं उनके अपचयन विभव ऋणात्मक है तो वो एनोड की तरह काम करेंगे। और वे तत्व जिन्हें श्रेणी में नीचे रखा गया है, ठीक है, श्रेणी में हम जितना नीचे जाते जाएँगे तो उनका मान जो है वो क्या है, धनात्मक। तो जितना ज्यादा धनात्मक मान होगा तो धन इलेक्ट्रोड कौन सी होती है, कैथोड, तो वो कैथोड की तरह काम करेगा। लेकिन बस आपको ध्यान रखना है ऊपर वाला जो तत्व होगा वो एनोड की तरह काम करेगा, उससे नीचे वाला तत्व क्या होगा, कैथोड की तरह, ठीक है। तो जैसे मैग्नीशियम और हाइड्रोजन में से कौन कैथोड और कौन एनोड की तरह काम करेगा, ठीक है। तो आप ट्रिक लगाएँगे, लेके बाला सर का नाम मंगल, एमजी पहले आ गया ना ट्रिक में तो ये श्रेणी में मतलब ये ट्रिक में पहले मिल रहा है मतलब ये ऊपर है। ऊपर वाला किसकी तरह काम करता है? एनोड। ठीक है। और एनोड ये हो गया तो हाइड्रोजन बाद में आएगा ऑब्वियसली तो कैथोड ये क्या बच जाएगा? कैथोड। अब बात करते हैं कॉपर और जिंक की तो ट्रिक लगाएँगे। लेके बाला सर का नाम मंगल में जम, ये पहले आ गया, ये पहले आ गया तो ये श्रेणी में ऊपर होगा इसकी तुलना में। ठीक है, जो ट्रिक में नाम पहले आ रहा है मतलब वो श्रेणी में पहले रखा गया है। तो ये पहले आ रहा है तो जो पहले आता है वो क्या हो जाएगा? एनोड। तो ये एनोड हो जाएगा तो ये कैथोड। तो आपको याद है जब हमने गैल्वेनिक सेल पढ़ा था, उस समय हम जिंक को एनोड बना रहे थे और कॉपर को कैथोड। तो अब आपको समझ में आ गया कि जिंक को ही एनोड क्यों बनाया, कॉपर को ही कैथोड क्यों बनाया। मैं ऐसा क्यों नहीं कर रही थी कि जिंक को कैथोड बना दूँ? तो ये रीजन है कि इसका जो मानक अपचयन विभव है वो अधिक ऋणात्मक होता है, इसलिए इसको हम एनोड बनाते हैं और इसका मानक अपचयन विभव अधिक धनात्मक होता है, इसलिए कैथोड की तरह काम करते हैं। या कह सकते हैं ये विद्युत रासायनिक श्रेणी में ऊपर है, इसलिए एनोड की तरह काम करेगा और श्रेणी में नीचे है तो ये कैथोड की तरह काम करेगा। एक लास्ट एग्जाम्पल वो और है, जैसे आपको ए बी दिए हैं, दो तत्व दिए हैं, उनके पता नहीं वो तत्व कौन से हैं, ठीक है, उसका अपचयन विभव दिया है, ई नॉट अपचयन दिया है minus one point five four, इसका minus one point minus one point zero three. तो आपसे पूछा गया है कि कौन एनोड की तरह काम करेगा, कौन कैथोड। तो अब आपको याद रखना है कि श्रेणी में जो ऊपर है, अब यहाँ पर तो कोई तत्व दिए नहीं है कि हम ट्रिक लगाएँ, तो श्रेणी में जो ऊपर है उनके मानक अपचयन विभव के मान अधिक ऋणात्मक है। तो हम देखते हैं अधिक ऋणात्मक किसका है। तो हमने देखा इसका माइनस में मान ज्यादा है तो अधिक ऋणात्मक, इसका माइनस में मान कम है तो कम ऋणात्मक। तो जिसका ई नॉट का मान अधिक ऋणात्मक है उसको माना जाएगा कि वो श्रेणी में ऊपर रखा गया है, और जिसका ऋणात्मक विभव कम है, कम ऋणात्मक मान है तो वो मतलब श्रेणी में नीचे है, क्योंकि अधिक ऋणात्मक वाला को ऊपर रखा गया है, ठीक है, कम ऋणात्मक वाले को नीचे। तो जिसे ऊपर रखा गया है विद्युत रासायनिक श्रेणी में वो एनोड की तरह काम करेगा, ऋण प्लेट की तरह, और जिसे नीचे रखा गया है विद्युत रासायनिक श्रेणी में वो कैथोड धन की तरह काम करेगा। तो आसान है क्वेश्चन। तो अब लास्ट में एक ट्रिक बता रही हूँ मैं आपको, देखिए बहुत आसान सी है। जो श्रेणी में ऊपर रखा गया होगा टॉप में, टॉप मतलब जो भी आपको तत्व दिया गया है वो पहले आना चाहिए श्रेणी में ना, ट्रिक में। अगर वो पहले आ रहा है मतलब वो टॉप में रखा है, ठीक है, ऊपर रखा गया है, तो वो प्रबल अपचायक होगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता ज्यादा। तो अगर इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता ज्यादा है तो ग्रहण करने की क्षमता कम होगी, ठीक है। तो प्रबल अपचायक है तो ऑक्सीकारक कैसा होगा, दुर्बल, क्योंकि अपचायक का जस्ट अपोजिट होता है ऑक्सीकारक। अगर वो अपचायक अच्छा है, प्रबल है, तो ऑक्सीकारक कैसा होगा, दुर्बल। ऐसे ही वो तत्व जो नीचे रखा गया होगा, बॉटम में नीचे रखा गया होगा, ऊपर दूसरे वाले तत्व की तुलना में नीचे होगा, तो वो कैसा अपचायक होगा, टॉप वाला था प्रबल अपचायक तो नीचे वाला क्या होगा, दुर्बल अपचायक। अगर वो अपचायक दुर्बल है, ठीक है, तो ऑक्सीकारक उसका विपरीत हो जाएगा। अगर ये अपचायक दुर्बल है तो ऑक्सीकारक कैसा हो जाएगा, प्रबल।
तो आज हमने विद्युत रासायनिक श्रेणी से रिलेटेड काफ़ी कुछ सीख लिया है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके एप्लीकेशन के बारे में पढ़ेंगे, मतलब इसके विद्युत रासायनिक श्रेणी का क्या क्या यूज़ है, उसके उपयोग क्या है, अनुप्रयोग क्या है। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट भी करें कि आपको कितना समझ में आया, और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो का लिंक शेयर करें, फेसबुक व्हाट्सएप जो भी हो। तो ये आपसे रिक्वेस्ट है। तो आज के लिए इतना ही। Keep watching and bye bye.